Hi guys, welcome to my channel vjlogs। तो चलिए शुरू करते हैं vaishnavi के इस छोटे से क्राफ्ट और कलरिंग के प्रोजेक्ट से। vaishnavi बनाने जा रही है आज डॉल यूजिंग क्या बोलते हैं इसको, ऊन <laughs> वुल यूज़ करके और कलर करके बढ़िया से एक डॉल, ये देखिए तैयार। बहुत ही अच्छी और क्यूट लग रही है ये।
साबुन लगाओ, साबुन लगाओ, साबुन लगाओ, साबुन लगाओ, चलो नहीं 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 करेंगे हम, नहीं नहीं करो। सिर में साबुन लगाओ, शैम्पू लगाओ बेबी को, ये शैम्पू पानी डाल दो।
और ये है मेरी मम्मी के टिंडे। सॉरी सॉरी सॉरी, ये रहे मम्मी के टिंडे। हाय गाइस, तो मैंने अमेजन से ऑर्डर किया था जिलेट का फ्यूजन प्रो ग्लाइड, और देखिए क्या ज़बरदस्त पैकिंग में भेजा है यार इन्होंने, बहुत ही मस्त लग रहा है। चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं, देखते हैं इसमें क्या क्या है। ऑलराइट, तो इसमें है एक razor, flex ball razor pro glide का, जो कि है 499 रुपये का। और ये हमारे पास है ब्लेड्स इसके, इसमें 5 ब्लेड्स हैं। तो बहुत ही मस्त सा लग रहा है, क्यूट सा लग रहा है। देखते हैं इसको खोल के। ये है रेज़र, साथ में इसके स्टैंड है। ये है इसका स्टैंड जो कि वॉल में भी माउंट कर सकते हैं और वैसे भी आप रख सकते हो साइड में ड्रॉर में। और ये देखिए क्या ज़बरदस्त रेज़र है यार, इसमें ट्रिमर भी है, बहुत ही मस्त लग रहा है मुझे तो। और इसमें 6 ब्लेड्स हैं और इसका ये डिज़ाइन भी इसका बहुत ज़बरदस्त है। क्या क्या बनाया आज आपने?
आज बनाया जी दाल, चावल और
और
इसके साथ में सैलड।
ओके,
अब बन रहे हैं दोपहर के लिए।
और बन रहे टिंडे। ये है जीरा आलू जो कि सुबह बनाए थे, बट अभी खाएंगे हम इनको। चलो दे दो फिर, thank you. थाली हो गई मेरी रेडी, मैं जा रहा हूँ इसको खाने। Hi guys, welcome to vjlogs। तो जैसे कि आप देख रहे होंगे, मैं रोज़ जो भी थोड़ा बहुत मुझे टाइम मिलता है मैं फ़न करता हूँ अपने बच्चों के साथ, अपनी फैमिली के साथ। उसके अलावा आजकल काम ज़्यादा है तो मैं काम पे फोकस ज़्यादा करता हूँ, because काम चलेगा तभी सब कुछ चलेगा। और आज मैं एक स्पेशल क्विक स्नैक बनाने जा रहा हूँ जिसका नाम है bread roll. सो इस bread roll में हम यूज़ करेंगे पोटैटो, अनियन, एक टमाटर और कटी हुई मिर्च। उसके अलावा जो भी हम चीज़ें इसमें डालते जाएंगे वो इंग्रेडिएंट्स मैं आपको डालते डालते बताता जाऊंगा कि हम क्या क्या और इसमें डाल रहे हैं। तो let's start. हम शुरू करेंगे टमाटोज़ को मैश करने से। तो बेसिकली मैंने इनको पहले बॉयल कर सकते हैं आप। मैंने इनको माइक्रोवेव में 4-5 मिनट के लिए रखा था। तो माइक्रोवेव में भी अगर आप आलू रखते हैं तो वो बॉयल होने वाला ही काम हो जाता है उनका भी, वो भी एक तरह से बॉयल ही हो जाते हैं और 5 मिनट में रेडी भी हो जाते हैं विदाउट वाटर, बिना पानी के। अब हम इनमें डालते हैं अनियंस, टमाटो और फिर हम हरी मिर्च डाल देंगे और फिर हम डालेंगे हरा धनिया जो कि मेरा फेवरेट है। तो ये हमारा जो है बैटर, हम इसको मिक्स करके अच्छे से रेडी करेंगे। लेकिन उससे पहले नमक, मिर्च, थोड़ा सा अमचूर, थोड़ा सा जीरा पाउडर। तो अब हम इसको बढ़िया से मैश करते हैं और हम अपना bread roll के लिए जो फिलिंग है वो हम रेडी कर लेंगे। तो ये हमारा जो बैटर है वो रेडी है। नेक्स्ट हमें जो चाहिए वो है ब्रेड। इन ब्रेड्स को हमें करना क्या है अभी, इनकी हमें साइड्स कट कर देनी है। तो जो बेसिकली ये हार्ड पार्ट होता है इसको हमें अच्छे से कट कर देना है। और ब्रेड को कट करने के बाद हम रोलिंग पिन से इसको अच्छे से रोल करेंगे, जिससे कि ये थिन हो जाएगा, पतला हो जाएगा। पतला होने के बाद हम जो हमने बैटर बनाया है उसको थोड़ा इस शेप में बनाएंगे और इसमें फिल करके रख के हम इसको रोल कर देंगे। और जब हम रोल करते हैं तो आप ध्यान से देखना, हम थोड़ा सा यहाँ पे बटर लगा देंगे और बटर लगाने के बाद हम इसको बंद कर देंगे। तो ये हमारा रोल जो है वो रेडी हो गया। या जितनी आपकी रिक्वायरमेंट है, जितने आप लोग हैं, बेसिकली दो रोल एक बंदे के लिए काफ़ी हो जाते हैं, लेकिन it depends on आपकी डाइट।
तो चलिए अब इन रोल्स को फ्राई करते हैं। हम रखेंगे अपना रोल, सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा पालन करेंगे। अच्छे से हम इसमें बटर लगा के फिर इनको पलट देंगे। ओके गाइस, तो हमारे रोल रेडी हैं। अब हम इसको करते हैं थोड़ा सा गार्निश और फिर आपके सामने पेश करते हैं bread roll. ओके गाइस, तो प्लेट मेरी रेडी है, bread roll गार्निश हो गए हैं बढ़िया। आप इनको सॉस के साथ या मेयोनीज के साथ भी खा सकते हैं। और अब करते हैं इसको टेस्ट। बहुत ही बढ़िया इवनिंग स्नैक है, मज़ा आया। जल्दी से ट्राई कीजिए, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बहुत ही टेस्टी बना है, बहुत ही लजीज। तो guys please like share subscribe कर दीजिएगा चैनल को अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही है, मेरे vjlogs पसंद आ रहे हैं तो। Thank you very much.
My dad cooked food today, so see it when it gets cooked, it gets brown everywhere because it's cooked with hot gas.
Okay, you ate it?
Yeah.
How does it taste?
Yum.
Yum.
<laughs> Yeah.
Good, good.
But it tastes like a little bit tomato.
Tomato.
Yeah.
Okay. Okay, put it over there, otherwise it will fall down, okay?
Okay.
Thank you, baby.